एक किसान था जो अपने खेतों के लिए बीज खरीदने एक दिन बाजार गया। वहाँ उसकी नज़र दो सुंदर सुंदर घड़ों पर पड़ी। किसान को वो घड़े अच्छे लगे, उसने दोनों घड़ों को खरीद लिया और नदी से पानी भरकर अपने घर रोज ले आता था दोनों घड़ों में। एक घड़े में आधा ही पानी और एक घड़े में पूरा पानी आता था, क्योंकि एक घड़ा फूटा हुआ था। जो घड़ा पानी भरकर लाता था, वो फूटे हुए घड़े को बहुत चिढ़ाता था, बोलता था, तुम तो बेकार हो। यह बात सुनकर फूटे हुए घड़े को बहुत दुख होता था। एक दिन फूटे हुए घड़े ने किसान से पूछा कि मैं आधा ही पानी लाता हूँ, फिर भी आप मुझे फेंकते नहीं हो। यह सुनकर किसान हंसने लगा और बोला, तुम बेकार नहीं हो। जब मुझे पता चला कि एक घड़ा फूटा हुआ है और आधा पानी रास्ते में ही गिर जाता है तो मैंने रास्ते में कुछ सुंदर सुंदर फूल लगाए, जिससे नदी से जब पानी भर कर लाता था तो उन फूलों की सिंचाई होती थी, जिसे मैं बाजार में बेचकर खूब पैसे इकट्ठा करता हूँ। यह सुनकर फूटा हुआ घड़ा बहुत खुश हुआ। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, किसी को बे, को बेकार नहीं समझना चाहिए, बल्कि उसकी अच्छाई को ढूंढकर उसे निखारने की कोशिश करनी चाहिए।